नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार की राजनीति में हमेशा से उठा पटक को लेकर सवाल जवाब होते रहते हैं और एक बार फिर से rjd के प्रदेश अध्यक्ष Jagdanand Singh से इस पर सवाल किया गया कि क्या Nitish Kumar के साथ tejashwi yadav कभी भविष्य में सरकार बना सकते हैं क्या, और अगर दोनों साथ आए तो मुख्यमंत्री कौन होगा। इस पर Jagdanand Singh ने क्या कुछ जवाब दिया वो आप सुनिए।
वो गिर के सरकार बनाते हैं, हम लोग गिर के सरकार नहीं बनाते हैं। किसके चरण पर गिर गए? जहां का बिहार का मुख्यमंत्री सबको झूठा पार्टी कहा हो जिस पार्टी को, और गुजरात से आया है, झूठ बोला है जो बोला हो, एक भी इज्जत नहीं नीतीश ने उनकी छोड़ी। और मोदी जी ने बत्तीस या पैंतीस घोटाले को सार्वजनिक रूप से सामने रखा। तो या तो घोटालेबाज के साथ आए हैं या तो झूठ बोलने वाले के साथ ही गए हैं। लेकिन हर हालत में ये झूठ का आरोप लगाने वाला, घोटालेबाज का आरोप लगाने वाला क्यों आए हैं? क्योंकि इनको सत्ता चाहिए, इनको जनता के सामर्थ्य पर विश्वास नहीं, जनता की समस्याओं को हल करने की ताकत नहीं। स्वाभाविक नेता है Tejashwi, और Tejashwi ने कहा है यदि लूटपाट भी हो गई तो मैं इंतजार करूंगा, इंतजार करूंगा। लेकिन ये लुटेरे क्या कर रहे हैं? अपने में लड़ते हुए जनता को तकलीफ दे रहे हैं। और छटपटाती जनता की तकलीफ दूर करने के पहले जब लोग और छटपटाने लगते हैं तो उसके स्वाभाविक नेता के हृदय में एक दर्द उठता ही है। उस दर्द से बेचैनी है पूरे राजद को, लेकिन जनता ही सत्ता बदलती है अपने लिए। हम लोग उसका इंतजार करेंगे।
राजद के प्रदेश अध्यक्ष Jagdanand Singh ने साफ तौर पर इस बात के संकेत दे दिए हैं कि tejashwi yadav CM बनने के लिए इंतजार करने को तैयार हैं। उन्होंने ये भी कहा कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने जिसे जुमलेबाज पार्टी कहा था, आज उनके साथ ही सरकार में है। एक बात समझ में नहीं आती है कि मोदी जी जब बिहार आए थे तो उन्होंने Nitish Kumar की सरकार को घोटालों की सरकार बताई थी और बाद में Nitish Kumar ने जिसे जुमलेबाज कहा था, दोनों के दोनों मिल गए। या तो एक झूठ बोल रहा होगा या दूसरा। ऐसे में अगर Nitish Kumar और tejashwi yadav के साथ आने को लेकर सवाल के जवाब में Jagdanand Singh ने कहा कि फिलहाल tejashwi yadav ने कहा है कि वो इंतजार करने को तैयार हैं। एक बात तो Jagdanand Singh के इस बात से साफ हो गई है कि rjd अब Nitish Kumar को मुख्यमंत्री के तौर पर नहीं देखना चाहती है, चाहे वो rjd के साथ गठबंधन में हो या फिर बाहर हो। अब एक बात यह भी साफ हो गई है कि Tejashwi यादव भले ही अकेले लड़के CM बने तो बने, नहीं तो जितना हो सके वह इंतजार करेंगे, लेकिन Nitish Kumar के साथ गठबंधन करके डिप्यूटी CM तो नहीं बनेंगे। हाँ, अगर Tejashwi यादव को CM बनाने की बात हुई तो फिर इस पर शायद rjd सोच सकती है। अब बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।